ओम अनन्त कोटि ब्रिम्हांड नायक राजा दिराजा योगी राजा परंब्रिम्म सचिदानन्द समर्थ सद्गुरू साइनात्माराज की जै अनन्ता तुलाते कसेरे स्थवावे अनन्ता तुलाते कसेरे नमावे अनन्ता मुकाचा सिने से सगाता नमस्कार साष्टांग स्री साहिनाधा आज सम्बलपूर में हुआ बाबा का लीला अच्चत बुथया निर्वचनी है सम्बलपूर का पास बुल्ला बोलके एक जगा है वहाँ पर बहुत बाबा का बक्त रहते है वो लोग बाबा को इतना बक्ती करते है बाबा के लिए प्राण देने के लिए भी तयार है एसा ही एक बक्त का घर में साइगाईत्रे महा मंत्र का जब करने गई थी उनका नाम कुमारी था उनका घर छोटा सा है उनका पास साइगाईत्रे महा मंत्र का जब शुरू किया उनमें से एक मौसी भी थी वो बोलने लगी माधवी मेरी सिर पर क्या कुछ गिर रहा है क्या है बहुत बार बोली हम सब महसुस किया वो विभूदी का गंद था किन्तु विभूदी दिखाई नहीं दिया साइगा इत्रे महा मांतर का जब खतम हुआ सब कोई बहुत आनंद में थे तब कुमारी ने कहा कि मेडम दो दिन पहले बाबा आपका साथ मेरी स्वपन में आये थे मैं उनको खाना खिलाया बाबा खाना खाके बोला कि माधवी चलो जाएंगे मैं सोची बाबा स्वपने में क्यों आया अब मुझे समझ में आया कि हमारा गर में वो साईगाईत्री का रूप में आना था ये बात हम सब सुनके बहुत दुकुश हुआ उसका बाद सब अपना अपना गर चला गया बाद में वो जो माउसी बोल रही थी कि मेरा सिर पर क्या गिर रहा है वो था बाबा का विभूधी बाबा का विभूधी हम सब गर पहुंचने का बाद उसका गर में गिरा था बाबा ने कितना लीला किया आप सबी साई बक्त सोचिए नीचे फोटो भी आप लोग देख सकते हैं कुमारे बाबा का बहुत प्यारा भक्तती वो बाबा के लिए जान भी देने के लिए तयार है एसा भक्तों के लिए बाबा हमेशा तत्पर रहता है लिला करने के लिए ये लिला सुनके सबी साई बक्त कुछ रहेंगे एसा ही लिला का साथ मैं फिर मिलूंगी सर्वं सायना दारपन मस्तू